हलो दोस्तों मैं हूँ योगेश गुपता और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किया सेल्टोस के एक्स लाइन वेरियंट के बारे में प्राइस की बात करें तो ये कार आपको पड़ेगी लगबग 20.5 लाक आउन रोड तो आज की इस वीडियो में इसी कार का फुल वॉक आराउंड करेंगे और जानेगी कि जब 20.5 लाक एक किस लाक रुपए आप लगा रहे हैं तो यह क्या क्या फीचर्स आपको आफर करती है सुरुवात करते हैं सकी फ्रेंट प्रफाइल से आप सकते हैं माःट ग्रिफाइट तर में आपकगे आपका 4 फैरेंट पार्किंग सेंसर आपको ओफर किये जाते हैं लाइट शडप की बात करें तो crown jewel LED पैटर्न वाला यहां पर light आपको देखने को मिलेगी चार लाइट है LED DRL सा आपको offer किये जाते हैं नीचे देखेंगे तो आपको LED में इंडिकेटर्स देखने को मिल जाएंगे और fog lamp आइस क्यूब पैटर्न में है बोडी लाइन पर आपको creatures देखने को मिल जाएंगे जो काफी बड़िया लगती है देखो 360 डिर कैमरे का पार्ट आपको यहां पर भी दिया गया है sensing wipers offer किये जाते हैं वहीं उपर देखें तो silver color में roof rails sunroof और shark fin antenna देखने को मिल जाएगा चले बात कर लेते हैं इस car के rear profile के तो कुछ इस तरह से rear profile आपको देखने को मिलती है पीछे भी देखो आपको कहीं पर भी chrome का use देखने को नहीं मिलेगा rear wipers defogger lines high mount stop lamp और shark fin antenna आपको देखने को मिल जाएगा इधर किया connect की बैजिंग ओफर करी जाती है पीछे देखेंगे तो आपको किया का लोगो 360 की कैमरा और चार चार रिवर्स पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाएगे rear skid plate देख लिए कुछ इस तरह से glossy black finish में आपको देखने को मिलेगी यह रही आपके underbody इधर आप देख सकते हैं TGDI की बैजिंग दे रखिया और ऊपर ही X-Line की बैजिंग दी है heart bit type अपका LED tail light setup देखने को मिल जाएगा नीचे आपके reflectors offer किये जाते हैं दोस्तों कोई भी chrome का use यहां पर भी देखने को नहीं मिलेगा सबसे बड़िया बात है एकदम flat boot offer किया जाता है इधर भी आपको speakers देखने को मिलेंगे total art speakers इसमें एक आपका luggage lamp offer किया जाता है parcel tray है और रियर शीट से देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको dashboard देखने को मिलता है दोस्तों बात कर लिजाए तो spare wheel की तो spare wheel आपका steel rims में सत्रे इंचेस का spare wheel आपको यहां पर देखने को मिलता है प्रोफाइल है दोस्तों पंद्रा साट आर सत्रा बाकि आपकी फर्स्टेट के इमर्जंसी ट्रेंगल और टूलकित यहां पर देख पाएंगे यह तो होगे आपका complete exterior आप बात कर लेते हैं interior features की black और indigo color में आप दो यह बोस की ब्रैंडिंग है 8 speaker और 2 tutor offer किये जाते हैं यह आपका bottle holder और umbrella holder बात कर लिजा है driver seat की तो देख लिजए आपको electrically adjustable driver seats offer करी जाती हैं साथी साथ front की दोनों seats आपको ventilated देखने को मिल जाएंगी pure leather seats देखने को मिलेंगी indigo color इसको कहते हैं white stitches हैं यह देख लिए आपक accelerator और brake साथ में dead pedal देख पाएंगे यह आपके headlight के control instrument cluster का intensity के लिए HUD और traction आफ करने का button दिया गया है इंजनी start stop switch आपको देखने को मिल जाएगा साथी साथी यह रहे आपके AC के vents जब आप अंदर बैठ जाएंगे तो आपकी नजर सबसे पहले पड़ेगी कुछ इस तरह के digital instrument cluster पे basically analog और digital दोनों का combination है tachometer और speedometer आपका analog में बागी सारा portion आपका digital में देखने को मिलता है TPMS जैसे features आपको यहाँ पर offer किये जाते हैं दोस्तों steering देख लो flat bottom steering offer किया जाता है with silver recent leather wrapping वगएर आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी इधर आपके सारे multimedia की controls और इधर देखेंगे तो आपको cruise control वगएर offer किये जाते हैं Kia की badging, airbag की badging, इधर आपके paddle shifters इधर देख सकते हैं यह भी आपके paddle shifters automatic headlights के control और automatic rain sensing wipers के control देखने को मिल जाएंगे, total 6 airbag यहाँ पे आपको offer किये जाते हैं steering column आपका tilt और telescopic support के साथ आता है, चलिए लगे हाथ आपको HUD view भी दिखा दिते हैं, यहाँ से आप HUD view on कर सकते हैं तो आप देख लिए कुछ इस तरह से आपको HUD view देखने को मिलेगा, आप डिसाइड कर लो कि इसकी कितनी requirement है यह नहीं है, मुझे तो ऐससे इसकी इतनी ज्यादा requirement नहीं feel होती है infotainment system की बात करी जाए तो आपको 10.2 इंचेस का infotainment system आपको देखने को मिलता है, with android auto और apple carplay support, Bose के speakers है, air vents आपको देखने को मिल जाएंगे, hazard की light है, automatic climate control आपको देखने को मिल जाता है, wireless charger, 12 volt का socket, 1 usb port और 1 usb port charging के लिए थोड़ा सा space, यहां से आप drive mode बगरा और traction change कर सकत है, front ventilator sheets के control, park assist का control, 7 speed DCT gearbox, rear view camera, कुछ इस तरह का console देखने को मिलेगा, manual hand brakes, 2 cup holder, armrest आपका soft में, sliding नहीं है, और कुछ इस तरह का space आपको देखने को मिल जाएगा, armrest के अंदर, चलिए लगे है तो आपको इसके 360 degree camera की जलक भी दिखा दी जाए, तो देख लीजे, कुछ इ 360 degree camera और reverse camera देखने को मिलता है, with guidelines, बाकि brightness वगेरा यह सब आप control कर सकते हैं, और यह रहा आपका छोटा सा glove box, dashboard देख लिए कुछ इस तरह का आपको indigo और black color में, glossy black finish में आपको देखने को मिल जाएगा, बाकि driver side में कोई भी vanity mirror देखने को नहीं मिलता है, automatic IRVM, day and night है, with Kia connect support, sunglasses holder, cable light आपको LED में देखने को मिल जाएगी, आपका साथी साथ, यह sunroof भी offer करी जाती है, one touch, आप इसको operate कर सकते हैं, चली लगे हाथ, इसका anti-pinch feature भी check कर लिए जाए, तो anti-pinch feature काफी बढ़िया से इसका काम कर रहा है, दोस्तों, go passenger side में, आपको vanity mirror देखने को मिल जाएग door panel देख लिए ज्यादा कुछ यहां नहीं है, color combination वही है, इंडिगो और black color का glossy black, silver satin finish का भी यहां पर अच्छे से use किया गया है, third curtains भी आपको यहां देखने को मिल जाते हैं, यह रही आपकी sill plate, चारो doors में आपको sill plate देखने को मिल जाएगी, चलिए एक बार अंदर बैट के इंटीर्स चेक आउट करते हैं, इंटीर्स देख लिए आपको काफी बैतरीन सा indigo और black color का इंटीर्स देखने को मिल जाएगा, साथी साथ cream color भी अच्छे से use किया गया है, केविल लाइट्स आपको यहां पर वी LED में देखने को मिल जाती है, AC के वेंट्स मिलते है, air purifier मिलता है, एक USB port charging के लिए थोड़ा सा space, थोड़ा सा हम पर आप देखने को मिल जाएगा, बात कर लिए seats की तो 60-40 split में seats देखने को मिलेंगी, foldable है, तीन adjustable headrest, तीनो passengers के लिए seat belt, बीच में आपको देखो cup holder भी देखने को मिलता है, armrest और cup holder आपको offer किया जाता है, यह रही आपकी parcel tray और rear से देखेंगे तो आपको देखो कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा, with sunroof काफी अच्छा लगता interiors, thigh support देख लो आपको thigh support में थोड़ी सी कमी महसूस होगी, leg room और knee room में as such कोई problem नहीं होने वाली है, driver और co passenger दोनों की seat के पीछे आपको magazine holder देखने को मिल जाएगा, last but not the least बात कर ली जाए इसके engine की तो इस कार में आपको 1.4L का turbo petrol engine देखने को मिलेगा, जो 138bhp की power और 242Nm का torque देता है, यह वाला variant सायद से अब discontinue हो गया, basically 1.4L वाला engine ही इना discontinue कर दिया गया है, कैसी लगी कार, comment में जरूर बताएगा, वीडियो कैसी लगी वो भी comment में जरूर बताएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करेगा, चैनल को subscribe करेगा, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, next video आसे फिर मुलागात होगी, तब तक के लिए जैन जै भारत झाल झाल